नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुखदेव और आप मेरा चैनल देख रहे हैं Job tak. दोस्तों आज हम बात करेंगे garden reach ship builders and engineering limited की तरफ से जो वैकेंसीज आई है उसके बारे में। ये जो दोस्तों आपका एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है, जो कि शिप मैन्युफैक्चर और जो है सर्विस प्रोवाइड करती है। तो काफ़ी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है। इसमें आप अगर Apprenticeship वगैरह करते हो तो आगे चल के जितने भी शिप बिल्डर्स रिलेटेड कोई वैकेंसीज आती है, जैसे MDL हो गया, कोचिन शिपयार्ड हो गया, गोवा शिपयार्ड हो गया, हिंदुस्तान शिपयार्ड हो गया, तो इसमें काफ़ी आपको हेल्प मिलती है, क्योंकि उसमें बहुत सारी वैकेंसीज में मांगा जाता है कि शिप बिल्डर से जो है आपका एक्सपीरियंस या Apprenticeship वगैरह रहना चाहिए। तो अभी जो फिलहाल ये वैकेंसीज आया है garden reach ship builder and engineering limited से, जो कि एज Apprenticeship ट्रेनिंग के लिए, जिसमें आपका बहुत तरह की ट्रेनिंग है, जिसमें आज ट्रेड Apprenticeship है, ग्रेजुएट Apprenticeship है और टेक्नीशियन Apprenticeship है, यानी कि ITI diploma और BTech के लिए काफ़ी अच्छी रिक्वायरमेंट निकाली है एज Apprenticeship ट्रेनिंग के लिए। तो आप अगर Apprenticeship करना चाहते हैं तो वीडियो को इन तक जरूर देखें, पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। तो वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो, ये इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और ये जो Apprenticeship ट्रेनिंग निकाला है आपका garden reach ship builders and engineering limited से, और ये आपका जो आपका है कोलकाता में, यानी जॉब लोकेशन आपका जो है कोलकाता एज रहने वाली है। ठीक है, ये जो Apprenticeship ट्रेनिंग है जिसका आप नोटिफिकेशन नंबर आप यहाँ पर रीड कर सकते हो। ये जो Apprenticeship रहेगी ये जो ट्रेड Apprenticeship यानी कि ITI के लिए, ग्रेजुएट Apprenticeship यानी कि आपका जो है BTech के लिए, और टेक्नीशियन Apprenticeship जो है आपका Diploma वगैरह के लिए रहने वाली। इसका जो फॉर्म है वो आपका 30 सितंबर से स्टार्ट हो चुकी है 2 बजे से, और लास्ट डेट इसका फॉर्म भरने के लिए वो आपका 29 अक्टूबर तक है, यानी कि आपको जो है एक मंथ पूरा पूरा टाइम दिया है फॉर्म को भरने के लिए। ठीक है, यहाँ पर जो इसका टोटल सीट की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हो 246 सीटें आपको यहाँ पर रखा गया है। ठीक है, तो सबसे पहले अपन ट्रेड Apprenticeship की बात करें यानी कि एक्स ITI के लिए, तो जो भी कैंडिडेट ITI relevant trade से किए हैं उसके लिए यहाँ पर देख सकते हो 134 सीटें हैं ITI candidate के लिए। तो आप अगर Apprenticeship करना चाहते हो तो कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर देखिए डेजिग्नेटेड ट्रेड दिया है और आपका ITI NTC वगैरह से रहना चाहिए, कौन सा ट्रेड रहना चाहिए और आपका प्लेसमेंट कहाँ रहेगा, ये सारा उन्होंने इन्फॉर्मेशन दे रखा है। सबसे पहले अपन बात करते हैं फिटर के लिए, तो फिटर से आपका ITI trade होना चाहिए और आपका कोलकाता और रांची यानी झारखंड में आपका वेस्ट बंगाल और रांची में आपका प्लेसमेंट रहेगी। वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिकल के लिए भी है, वेल्डर के लिए आपका कोलकाता रांची रहेगी। इलेक्ट्रिशियन के लिए भी आपका कोलकाता एंड रांची रहेगी। मशीनिस्ट के लिए आपका ITI trade machinist रहना चाहिए, कोलकाता और रांची में रहेगा। और पाइप फिटर के लिए अगर अप्लाई करोगे यानी कि प्लम्बर के लिए तो आपका ओनली कोलकाता रहेगा, और कारपेंटर के लिए भी कोलकाता ही रहेगा। ड्राफ्टमैन मैकेनिकल के लिए भी आपका कोलकाता रहेगी। और programming and system administration assistant PASA PASAA आप अगर कर रहे हो तो आप अगर उसके लिए अप्लाई करोगे तो आपको जो है ITI Copa trade से रहना चाहिए। तो आप यहाँ पर कोलकाता ओनली इसमें रखा गया है, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के लिए सीटें हैं और पेंटर मैकेनिक डीजल के लिए, फिटर स्ट्रक्चर के लिए भी है, जो ITI fitter trade से कर रखे हैं वो इसमें अप्लाई करेंगे। स्ट्रक्चरल असिस्टेंट इंग्लिश के लिए है, जिसमें सेक्रेटरियल प्रैक्टिस इंग्लिश या सेक्रेटरियल असिस्टेंट इंग्लिश आपका होना चाहिए। उसके बाद mechanic machine tool maintenance MMTM रखा है, जिसमें आपका ITI trade MMTM से रहना चाहिए। उसके बाद information and communication system maintenance यानी कि ICTSM वगैरह से आपने ITI कर रखे हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद refrigeration and air condition AC mechanic वगैरह के लिए भी यहाँ पर रखा है, ठीक है। यहाँ पर जो ITI के ड्यूरेशन जो रहेगी 12 मंथ का रहेगा, ठीक है, जैसा आपको जनरली पता होगा ITI apprenticeship 1 साल का ही होता है। तो आप अगर ITI किए हैं और Apprenticeship नहीं किए हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। आपका ITI NCVT या NTC वगैरह से रहना चाहिए। और सबसे पहले आपको जो है यहाँ पर देखिए मिनिमम एज दिया 14 साल और मैक्सिमम दिया आपका 25 साल। एज की काउंटिंग आपका 1 अक्टूबर 2023 से करी जाएगी। यहाँ पर डेट देख सकते हो, जिसके लिए आपका मिनिमम 14 साल होना चाहिए और मैक्सिमम आपका 25 साल रहना चाहिए, ठीक है। साथ ही एज का रिलैक्सेशन आपको SC, ST, OBC और PH candidates को अलग से मिलेगा। अप्रेंटिस में रजिस्ट्रेशन सबसे पहले आपको इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट अप्रेंटिस की, वहाँ सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना, यानी कि apprenticeshipindia.gov.in पर सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही आप इसका जो फॉर्म भर सकेंगे, ठीक है। तो आप अगर रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो सबसे पहले वहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। उसके बाद उसका एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, वो आप करके जो है डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो, या वहीं पर आपको इसका ऑप्शन मिल जाएगा को जो है जी गार्डन रीच शिप बिल्डर का, वहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको Apprenticeship इंडिया की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है, ठीक है, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो है ट्रेड Apprenticeship फ्रेशर्स के लिए इसमें आपका उसमें भी 140 सीटें हैं, जिसमें आपका fitter, welder, gas, electric, electrician, pipe fitter और मशीनिस्ट के लिए है। इसमें भी आपका एज पर Apprenticeship एक्ट के लिए है। इसमें भी आपका जो ट्रेनिंग होगा कोलकाता में ही रहेगी। और इसके लिए एसोसिएशन क्वालिफिकेशंस की बात करें तो आपका 10th के साथ ITI वगैरह रहना चाहिए, ठीक है। और इसमें भी आपका जो है मिनिमम 14 साल रखा है और मैक्सिमम आपको 20 साल रखा है। साथ ही एज का रिलैक्सेशन आपको मिलेगा। और इसमें भी सबसे पहले आपको इसकी वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना है, then इसके बाद इसकी वेबसाइट पर आपको जो है रजिस्ट्रेशन करके आपको ऑनलाइन जो है अप्लाई कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो आपका है ग्रेजुएट Apprenticeship के लिए, जिसमें 25 पोस्ट है। और इसके लिए यहाँ पर BTech आपको होना चाहिए। जैसे मैकेनिकल के लिए है तो मैकेनिकल के लिए अगर अप्लाई अप्लाई करोगे तो आपका mechanical engineering, mechanical and production engineering से रहना चाहिए। आप अगर इलेक्ट्रिकल के लिए अप्लाई करोगे तो आपका electrical engineering, electrical and electronics branches से रहनी चाहिए। कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए जिसमें आपका BTech आपका कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि IT वगैरह से रहना चाहिए। सिविल के लिए यहाँ पर भी रखा गया है, ठीक है। और इसका भी ट्रेनिंग आपका जो 12th month की रहने वाली है। और देखिए यहाँ पर जो कैंडिडेट BTech आपने 2021, 2022 और 2023 में की है वही कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। और उससे पहले आप अगर कर रखे हैं 2019-20 तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हो। और इसमें भी एज लिमिट दिया है, इसमें थोड़ा एज लिमिट ज़्यादा दिया है, 26 साल तक आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। साथ ही एज का रिलैक्सेशन आपको मिलने वाली है। और अप्लाई करने से पहले आपकी इनकी जो वेबसाइट है BTech की Apprenticeship की जो वेबसाइट होती है वहाँ पोर्टल पर आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना, then इसके बाद यहाँ से भी आप रजिस्ट्रेशन करके अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद टेक्नीशियन Apprenticeship के लिए जिसमें Diploma वाले अप्लाई करेंगे उसके लिए ओनली 47 सीट आपको रखा गया है, जिसमें आपका मैकेनिकल के लिए है, इलेक्ट्रिकल के लिए है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन और सिविल के लिए है। और इससे रिलेवेंट ब्रांच जो जो होते हैं वो सारा वहाँ पर दिया है, आप इसको एक बार देख लीजिएगा। यानी आप अगर इलेक्ट्रिकल के लिए अप्लाई करेंगे तो आपका electrical engineering, electrical and electronics वगैरह से Diploma आपका रहना चाहिए। तो जो भी ब्रांच दिया है उस ब्रांच से रिलेटेड आपने कोई भी कोर्स कर रखे हैं तो आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। और इसमें भी सेम दिया है कि आपको 2021, 22 और 23 के बीच में आपका पास आउट होना चाहिए Diploma, तभी आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। उसके बाद से अगर अप्लाई करोगे जैसे 2019-20 की हैं तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। ये सारी चीज़ें उन्होंने दे रखा है। एज लिमिट भी यहाँ पे सेम ही है, लेकिन मैक्सिमम एज यहाँ पर 26 साल दिया है। साथ ही एज का रिलैक्सेशन आपको यहाँ पर मिलने वाली है, ठीक है। OBC के लिए 3 साल है और SC ST के लिए 5 साल है और PW handicap का वगैरह है तो आपको 10 साल तक एज का रिलैक्सेशन आपको मिलेगी। सिलेक्शन एप्लीकेशन मोड जो है इनकी जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आपको जो है अप्लाई करना है। सबसे पहले आपको Apprenticeship की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कर लेना और रजिस्ट्रेशन नंबर लेने के बाद इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से डायरेक्टली आप अप्लाई जो है कर सकते हो, ठीक है। 29 अक्टूबर तक आप इसका अप्लाई कर सकते हो, लास्ट डेट इसका 29 अक्टूबर तक है, ठीक है। यहाँ पर दिया है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर कोई भी एग्जाम वगैरह नहीं होगा। आपका जो है ITI, diploma, BTech में जो भी आपने मार्क्स गेन किए हैं उसके आधार पर मेरिट बनेगी, ठीक है। तो I think मैंने सारी चीज़ें बता दी। देखिए स्टाइपेंड क्या रहेगा यहाँ पर देख सकते हो। ट्रेड Apprenticeship फ्रेशर के लिए है, यहाँ पर फर्स्ट ईयर आपको 6000 मिलेगा, सेकंड ईयर आपको 6600 मिलेगा, ठीक है। ट्रेड Apprenticeship ITI की बात करें तो इसमें 7000 और 7700 मिलेगा। बाकी ग्रेजुएट Apprenticeship के लिए 15,000 है और टेक्निकल Apprenticeship के लिए जो है 10,000 है कोलकाता के लिए और रांची के लिए 9,000 है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है दे दिया है, आप इसको देख सकते हैं। आप अगर अप्लाई करना चाहोगे तो कर सकते हो। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने सारी चीज़ें बता दिया। फिर भी आपके अंदर कोई डाउट है तो comment के माध्यम से पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।